तो नाउ स्टूइंट्स आज हम ऑनलाइन मार्केट प्लेस के जो आखरी दो हमारे कॉंपोनेंट्स हैं जिसको अमोमन हम लोग बोलते हैं इनफलुएंसर और मीडिया साइट्स अब बिसकली पहले यहां समञें कि इनफलुएंसर क्या होता है मैं किसको इनफलुएंसर बोल रहाँ इनफलुएंसर से बिसकली मुराद यह है कि ऐसी community या ऐसे लोग या ऐसे ब्रैंड्स जो अगर आपके e-commerce store को या आपके offer किये हुए product को अगर endorse कर दें या वो अगर ये बोल दें कि it is a good product to use तो वो उनको हम लोग basically influencers बोलते हैं influencers की जो बहुत बड़ी example है वो basically आजकल के जमाने में different blogs हैं blogs हैं या social media के for example facebook का कोई अगर एक specific page है उस page पे अगर आपके product को specifically by name कोई celebrity endorse कर दे तो उससे आपकी market value या उससे आपकी जो marketplace के अंदर उसकी जो niche है वो बहुत जादा increase कर जाती है यानि आप यूं समझें कि अगर मुझे 10 टीजों में से कोई एक चीज़ खरीदनी है अगर मुझे 10 available चीज़ों में से जो market में available है मेरी मर्ज़े के मताबक अगर उनमें से मुझे कोई एक चीज़ खरीदनी है तो naturally psychologically ये बात है कि मैं सबसे पहले वो चीज़ देखूंगा जो किसी और ने recommend की हुई है और खास और पे एक ऐसे बंदे नहीं है या ऐसी personality ने recommend की हुई है तो whom I look for ये ये natural है ये psychological fact है इसमें कोई mathematics नहीं है इसमें कोई आप समझें कोई और formula नहीं है It is just to play with your human psyche number one number two के for example आपका एक e-commerce का store है अब e-commerce की store का अंदर आपका जो end goal है वो है के आपने अपनी obviously sales ज्यादा करनी है आप product offer कर रहे हैं लेकिन आपने sales ज्यादा करनी है और आपको ये मालूम है के online sales ज्यादा करने के लिए you have to market market क्यों करना है क्यों basically अगर आपने sales ज्यादा करनी है तो आपने basically number of visitors जो आपकी website पे आ रहे हैं e-commerce store पे आ रहे हैं उनका count ज्यादा करना है तो एक तो traditional marketing के तरीके हैं दूसर जो online marketplace में और चीज़े हैं वो blog है social media के through marketing है affiliates की marketing है affiliate का concept ही होता है के असाल लफजों में के एक कोई आप समझें एक कोई बड़ा brand है उस brand के साथ कुछ affiliated brands है आप समझें कि Microsoft कुछ services offer कर रहा है और under the umbrella of Microsoft Microsoft वाले ही आपको कहते हैं कि हम यह XYZ service भी offer कर रहे हैं लेकिन वो service Microsoft वाले offer नहीं कर रहे हैं Microsoft से किसी third party ने या third कोई company है उन्होंने contract किया हुआ है और क्योंकि आपने financial understanding है तो इसको affiliate बोलते हैं तो affiliate की जरीए भी यानि अगर आप यूं समझें के एक ऐसी चीज़ जिसको Microsoft जैसे brand endorse कर दे तो obviously उसकी market value जादा है यानि मैं अगर customer हूँ और मैं अगर देखूँ कर अगर Microsoft एक चीज़ को recommend कर रहा है तो naturally may I tilt at the time of purchasing उस सरफ होगा जो एक brand recommend कर रहा है एक और concept e-commerce में बहुत ज़दा आपको दमाग में रखना पड़ता है वो ये रखना पड़ता है कि जो product आप offer कर रहे हैं उस product की market value currently different market places में क्या है असान लफ़ों में आपको समझाता हूँ मैं कि for example एक mobile phone है आपने online अपना e-commerce store open किया आपने का जी कि मैं mobile phone बेचूँगा fair enough आपने google trend के जरीए उसके देखा कि जी इसकी sale बहुत ज़्यादा हो रही है, demand बहुत ज़्यादा है, searches बहुत ज़्यादा हो रही है you decided कि मैं mobile phone बेचूँगा, fair enough अब अगरा step ये है कि अब आपने ये देखना है कि mobile phone अगर मैं let's suppose 800 dollar का offer करता हूँ अपने e-commerce store के उपर, एक customer आता है, क्या उस ही brand का mobile phone, current marketplace में कितने का पड़ाव है यानि उतना processor हो, बाकी जो सारे specs हैं वो उतने ही हो, जो मैं offer कर रहा हूँ तो मेरे competitors ने क्या price रखी हुई है, इसको हम लोग बोलते हैं aggregators website, यानि एक ऐसी website जो आपको एक, दो, तीन, चार या different market places से, same product की prices को compare करके देता है यानि आपको ये बता आदा है, for example, कि iPhone 7 है, वो अगर मैं Amazon से खरीदूँगा तो मुझे कितने का, उसकी cost पड़ेगी मैं for example, Alibaba या Alie Express से purchase करूँगा, तो उसकी price क्या पड़ेगी, and so on इस तरह की websites को हम लोग बोलते हैं, aggregators, so अब हम देखते हैं, कि aggregator website क्या होती है So now students, अब हम एक aggregator website को explore करते हैं, जैसे ही आप browser में लिखे है calco.co.uk, यानि k-e-l-k-o.co.uk, तो इस तरह की website आपके सामने open हो जाएगी aggregator website आपको basically ये बताती है, कि let's suppose अगर आपको एक product अपनी e-commerce shop में या online store में offer करने का plan कर रहे हैं, तो वो ही product आपका जो competitor है, या market के different vendors हैं, odd shops हैं, वो same product क्यों क्या price offer कर रहे हैं तो let's suppose मैं यहाँ पर लिखता हूँ, आइफोन लिख देता हूँ, या कुछ भी जो product में offer करना चाहरा हूँ, आइफोन 7 लिख देता हूँ, जैसे मैं यहाँ पर click करूँगा तो just look at the result set, ये बड़ा मज़े का result set है, अब ये basic के लिए हमें ये बता रहे हैं कि अगर आइफोन मैं खरीद हूँ, Amazon UK से, तो it will cost me 600 pound, अगर मैं आइफोन 7 खरीद हूँ, RD shop UK से, it will cost me 646, ये बायर से खरीद हूँ, just look at this, ये मुझे कह रहा है 741 pound, Amazon Marketplace 749, मिकान मुबाइल से अगर मैं खरीद हूँ, 464 है, और हर एक के साथ का URL भी आ रहा है, तो ये जब, for example, आप अपना, let's suppose, ये टॉबी डील्स है, ये 307 है, अब, for example, आप अपनी product आफर करना चाह रहे हैं, same product अपनी website पर आफर करना चाह रहे हैं, तो आपके लिए ये find out करना बहुत जरूरी होता है, as a startup, कि आप अपने product की price range क्या रखें, तो इस तरह की जो aggregator websites होती हैं, वो आपको help out करती हैं, कि online रहते वेई, आप एक sort of survey conduct कर सकते हैं, कि price range चल क्या रही है, दूसरा तरीका moment इसका ही होता है, कि you have to visit the shops, for example, physically, लाहोर में आप shops को visit करें हैं, कराची में करें, ताकि आप same product का, जो market price है, वो आप find out करने ही कोशिच करें, तो aggregators basically आप को help out करते हैं, different website से data जमा करके, एक website पे show करने में, so this is all about aggregators, online marketplace map का, जो सबसे आखरी component है, वो actually आपकी destination sites है, यानि आपका अपना e-commerce store, what does it translate to, कि आपने product को भी, आप में select कर लिया, आप में उसकी price भी देख ली, आप में उसकी marketing भी कर ली, लेकिन at the end of the day, जो आपका अप यानि store है, it has to offer something unique, यानि अगर 10-30 market में available हैं, तो एक चीज होते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं, OVP, online value proposition, असाल से लफजों में, कि अगर मैं किसी की website से कुछ चीज purchase कर रहा हूं, तो आजकल competition के जमाने में, this website has to offer me something unique, in form of discount, in form of user experience, in form of some loyalty program, and so on, something different has to be there to attract a customer to do a purchase from a website.